हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका mixhandy में। आज हम तैयार करेंगे मिठाई रोल, क्योंकि दिवाली आने वाली है तो हम घर पर मिठाई तैयार करेंगे और ये बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार होगी। और इसको हम बनाएँगे सिर्फ 10 काजू से, और वो भी bina gas jalaye. ये बन करके तैयार हो जाएगी 10 से 15 मिनट में। तो चलिए जल्दी से हम मिठाई रोल बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एक मिक्सिंग जार ले लेते हैं और उसमें एक कप चीनी डाल देंगे। हमें इसका फाइन पाउडर बनाना है। अब इसमें हम डालेंगे 10 काजू। जी हाँ, हम 10 काजू से ही मिठाई तैयार करेंगे। इसमें डाल देते हैं ये और इसका हम बिल्कुल फाइन पाउडर बना लेंगे। ये देखिए, ये तैयार कर लिया है फाइन पाउडर। अब इसको हम एक बर्तन में ट्रांसफ़र कर देते हैं। अब इसी मिक्सी जार के अंदर हम डेढ़ कप नारियल का बुरादा ले लेंगे, या आप नारियल को क्रश करके भी डाल सकते हैं। और आधा कप डाल देंगे इसमें phool makhana और इसका भी फाइन पाउडर तैयार कर लेंगे और इसको भी हम ट्रांसफ़र कर देंगे उसी बर्तन के अंदर। अब इसमें डाल देंगे हम वन फोर्थ स्पून elaichi powder. अब हम इसमें डाल देंगे ताज़ी मलाई। यहाँ पर ये ताज़ी मलाई ले ली है और तीन चम्मच इसके अंदर हम ताज़ी मलाई डाल देंगे। तीन चम्मच ताज़ी मलाई डालने के बाद में ये बिल्कुल आटे की तरह गूंथ करके तैयार हो जाएगा, क्योंकि इसमें हमें दूध नहीं डालना है। ऐसे क्या होगा कि ये बिल्कुल पतला हो जाएगा और चीनी मेल्ट होने लगेगी मलाई डालने से। तो इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको बिल्कुल आटे की तरह गूंथ लेंगे। अब एक चम्मच इसमें हम डाल देंगे घी और इसको हम बिल्कुल आटे की तरह चिकना कर लेंगे और ये बिल्कुल डो की फॉर्म में आ जाएगा। अब ये देखिए, जो मिक्सचर हमने बनाया था वो डो की फॉर्म में आ गया है। अब इसमें से हम थोड़ा-थोड़ा डो लेकर के इसके रोल तैयार करेंगे। आप चाहें तो प्लास्टिक शीट पर भी तैयार कर सकते हैं ये रोल। और ये देखिए, यहाँ पर मैंने ये रोल तैयार कर लिए हैं। एक एक करके हम धीरे-धीरे इसको बनाते जाएँगे और इसके रोल तैयार करेंगे। ये सब तैयार हो चुके हैं हमारे रोल। अब इसके ऊपर ये silver vark लगा लेंगे। Silver vark लगाने से मिठाई बहुत ही टेम्पटिंग दिखाई देती है और ये बिल्कुल मार्केट के जैसी लगती है। और ये देखिए, silver vark इसके ऊपर लगा लिया है। अब इसको थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रख देंगे पकने के लिए, जिससे कि ये सेट हो जाएगी। ये सेट हो चुके हैं। अब इसको हम कटिंग कर लेते हैं इसकी। आप चाहे तो इसको बड़े या छोटे किसी भी शेप में कट कर सकते हैं। हमने इसको बनाने में सिर्फ 10 काजू का ही यूज़ किया है और ये bina gas jalaye 10 से 15 मिनट में मिठाई तैयार हो गई है बन करके और बहुत ही टेस्टी मिठाई बनी है, बिल्कुल बाजार के जैसी लग रही है। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए और इस रेसिपी को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.